तो आज हम GMS chocolate premix और केक स्पॉन्ज बनाएंगे और इस जीएमएस पाउडर प्रीमिक्स से केक स्पॉन्ज बहुत ही सॉफ्ट और जालीदार बनता है। यहाँ मैं आपको चेक कर कर भी दिखाऊंगी कितना सॉफ्ट और जालीदार हमारा केक स्पॉन्ज बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए देखते हैं हमने इस जीएमएस प्रीमिक्स और केक स्पॉन्ज को कैसे बनाया है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो जीएमएस प्रीमिक्स बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल लेंगे, इसमें स्ट्रेनर लेंगे, एक कप लेंगे हम मैदा और हाफ कप चीनी लेंगे। चीनी हमने पिसी हुई चीनी ली है और इसे मिक्सी जार में डालकर हमने बारीक ग्राइंड कर लिया है। और यहाँ मैंने कोको पाउडर लिया है तो इसे हम लेंगे दो टेबल स्पून और तीन टेबल स्पून लेंगे हम मिल्क पाउडर, वन टीस्पून डालेंगे हम इसमें बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून डालेंगे बेकिंग सोडा। और यहाँ हमारा मेन इंग्रेडिएंट है जीएमएस पाउडर, इसका हम हाफ टी स्पून इसमें डाल देंगे। जीएमएस पाउडर डालने से हमारे केक को हाइट भी अच्छी मिलती है, सॉफ्ट बनता है, जालीदार बनता है। सारी चीज़ों को हमें इसे छान लेना है और आप ये यहाँ देख सकते हैं जो भी इसमें गुठली वगैरह आती है ना, इसे हमें अलग कर देना है। और छान लेने के बाद सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेना है ताकि सारी चीज़ें अच्छी तरह से इसमें मिल जानी चाहिए। और आप चाहो तो इसको मिक्सी जार में डालकर भी अच्छी तरह से चला सकते हो, इससे क्या होगा सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिल जाएंगी। तो यहाँ सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हमने मिला लिया है। तो अब हम इसका केक स्पॉन्ज बनाएंगे। तो केक स्पॉन्ज बनाने के लिए एक बाउल लेंगे हम और इसमें हम लेंगे एक कप प्रीमिक्स। तो जो हमने प्रीमिक्स बनाया है ना, इसे हम ले लेंगे, कप को भर लेंगे अच्छी तरह से। तो अच्छी तरह से प्रीमिक्स को ले लिया है हमने एक कप भरकर। अब इस बाउल में हम डाल देंगे प्रीमिक्स को और इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून भर के ऑयल। और ऑयल डाल के थोड़ा थोड़ा सा पानी मिलाते हुए हम अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। और पानी एकदम से नहीं मिलाना है हमें, थोड़ा थोड़ा कर कर ही मिलाना है। और कंसिस्टेंसी बिल्कुल हमें इसकी रिबन वाली ही रखनी है। तो यहाँ आप देख सकते हैं घोल हमारा तैयार है, बिल्कुल थोड़ा और पानी डलेगा इसमें और अच्छी तरह से हम मिला देंगे। तो यहाँ आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो यहाँ हमारा केक का बैटर बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ मैंने एक छोटा सा बर्तन लिया है जिसको मैंने ऑयल से बटर पेपर लगा के ग्रीस कर लिया है। इसमें हम सारा हमारा केक का बैटर डाल देंगे और थोड़ा टेप कर लेंगे। तो यहाँ मैं इसे ओवन में बेक करने वाली हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा ये बेक होकर तैयार है। तो अब इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे, फिर हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो यहाँ ठंडा होने के बाद हम इसे डीमोल्ड करेंगे। बहुत इजीली ये डीमोल्ड हो जाता है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा स्पॉन्ज बना है हमारा। बटर पेपर भी निकाल देंगे हम इसका।
और कितना सॉफ्ट और जालीदार हमारा केक स्पॉन्ज बन के तैयार हुआ है, यहाँ आप देख सकते हैं। तो आपको अब मार्केट से प्रीमिक्स लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जब आप घर पर ही इतना अच्छा प्रीमिक्स बनाकर तैयार कर सकते हैं। और बहुत ही सॉफ्ट और जालीदार हमारा केक स्पॉन्ज बन के तैयार हुआ है। यहाँ मैं आपको काट कर चेक कर कर भी बताऊंगी कितनी अच्छी जाली पड़ी है इसमें, कितना सॉफ्ट हमारा केक स्पॉन्ज बन के तैयार हुआ है। और देखने में बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि हमने इसे होममेड प्रीमिक्स से बनाया है। जिस तरह का मार्केट में प्रीमिक्स आता है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि हमने इसे मार्केट वाले प्रीमिक्स से ही बनाया हो। और जब ये प्रीमिक्स आप घर पर बना लेंगे ना, तो आपको मार्केट से प्रीमिक्स लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि घर पर ही आप बहुत ही अच्छा और बहुत ही सस्ते में इस प्रीमिक्स को बना सकते हैं। तो आपने देखा कितना आसान है इस तरह से जीएमएस पाउडर प्रीमिक्स और केक स्पॉन्ज को बनाना। और आप भी मेरी तरह इस प्रीमिक्स को बनाकर पाँच से छः महीने के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपका मन चाहे आप इससे केक बना सकते हैं, क्योंकि जब हमारे घर पर प्रीमिक्स होता है तो इससे केक बनाना बहुत ही आसान हो जाता है। और आप चाहो तो इससे ज़्यादा क्वांटिटी में भी बनाकर स्टोर करके रख सकते हो। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें, कमेंट में ज़रूर बताएं आपको मेरी होममेड प्रीमिक्स की रेसिपी कैसी लगी।